Good evening to all of you. जैसे कि यूपीएससी में सेकंड पेपर है सीसेट का, और सीसेट को लेकर के बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रॉब्लम में रहते हैं। क्वालिफाइंग नेचर का है, फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यूपीएससी में जो सीसेट के लिए कंसेप्ट दिए हुए हैं वो लॉजिक बेस्ड होते हैं। ठीक है, अब सीसेट को कुछ लोग इग्नोर कर देते हैं कि पढ़ लेंगे, एग्ज़ाम के टाइम पढ़ लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। उस पर भी एक थोड़ा प्रॉपर ध्यान देंगे हम लोग तो अच्छा कर पाएंगे। सीसेट में काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं। मैं आज आपको एक टॉपिक पढ़ा के दिखा रहा हूँ जिसका नाम है डाइस। डाइस के क्वेश्चंस सीसेट में आते ही रहते हैं और लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन पूछता है। ठीक है, तो हम लोग डाइस पढ़ेंगे और डाइस देखेंगे। मैंने इतना इजी कंसेप्ट कर दिया है इसके लिए कि एक बार अगर आप लॉजिक समझ गए तो डाइस का कैसा भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो आप कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग डाइस के बारे में जान लेंगे कि डाइस होता क्या है। ठीक है, चलिए तो देखो, सबसे पहले हम नाम लिखते हैं डाइस। इसका हिंदी मतलब होता है पासा। ठीक है, आपने लूडो खेला होगा कभी। लूडो में छः सरफेस होती हैं, वन टू सिक्स, यानी एक से लेकर छः तक। देख, the best example for dice, ये डस्टर है। देखो इसके छः सरफेस हैं, एक दो तीन चार पाँच और एक छः। डाइस में छः सतह होती हैं, डाइस में छः सतह होती हैं, जिसमें से तीन दिखाई देती हैं और तीन दिखाई नहीं देती हैं, और इसीलिए इसको थ्री डायमेंशनल फिगर कहते हैं। ठीक है, दो मिनट के लिए मैं बेसिक कंसेप्ट समझाऊंगा, उसके बाद मैं अपने लॉजिक पे आऊँगा। ठीक है, चलिए देखिए डाइस इस तरीके से बनाते हैं हम लोग। ये डाइस बन गया आपके लिए। तीन सरफेस आपको दिखाई दे रहे हैं और तीन इनके जस्ट ऑपोजिट हैं जो आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं। ठीक है, अगर हम डाइस के बारे में पता करें तो डाइस दो तरीके का होता है। डाइस डाइस दो तरीके का होता है। सबसे पहला होता है स्टैंडर्ड डाइस। स्टैंडर्ड डाइस यानी हिंदी मतलब होता है इसका मानक पासा, और दूसरा होता है जर्नल डाइस, इसका मतलब होता है सामान्य पासा।
ठीक है, मैंने आपसे कहा था कि दो मिनट के लिए मैं सिंपली इसका कंसेप्ट समझाऊंगा और फिर अपना लॉजिक समझाऊंगा कि आप देखेंगे कितना इजी वे में हम लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टैंडर्डाइज की बात करेंगे, यानी कि मानक पासे की बात करेंगे। चलिए मानक पासे की बात करेंगे। एक हम डाइस बनाते हैं, ठीक है, इस पर हम नंबरिंग करते हैं टू, थ्री और सिक्स। नंबरिंग कुछ भी हो सकती है, वन टू सिक्स कोई भी नंबर लिख सकते हैं आप इसमें। स्टैंडर्डाइज का मतलब क्या होता है? कोई भी दो निकटवर्ती सतह, कोई भी दो any two adjacent surface, any two adjacent surface total is not seven. It means, Hindi मतलब समझाता हूँ, कोई भी दो निकटवर्ती सतह पर अंकित अंकों का योग यदि सात नहीं होता है, कोई भी दो निकटवर्ती सतह पर अंकित अंकों का योग यदि सात नहीं होता है तो विपरीत का योग हमेशा सात होगा। जैसे टू के अपोजिट में क्या होना चाहिए? फाइव होना चाहिए, क्योंकि ये सेवन दिखाएगा। थ्री के अपोजिट में क्या होना चाहिए? फोर होना चाहिए, तभी ये सेवन दिखाएगा। और सिक्स के अपोजिट में वन होना चाहिए तो भी ये सेवन दिखाएगा। यानी कोई भी दो निकटवर्ती सतह पर अंकित अंकों का योग यदि सात नहीं होता है तो विपरीत का हमेशा सात होगा। ये स्टैंडर्डाइज का डेफिनेशन हुआ। ठीक है, ये समझ गए होंगे आप। कोई भी दो, कोई भी दो निकटवर्ती सतह पर अंकित अंकों का योग यदि सात नहीं होता है तो विपरीत का हमेशा योग सात होगा। तो ये स्टैंडर्डाइज बोलता है, यानी कि मानक पासे का ये डेफिनेशन है। ये आप जान लिए हैं। मैं दूसरा जनरल डाइस के बारे में बात करूंगा। जनरल डाइस, देखिए एक सिंपल डाइस बनाते हैं हम लोग। इस पर हम नंबरिंग करते हैं फोर थ्री सिक्स। अब सामान्य पासा क्या कहता है कि कोई भी दो, कोई भी दो एनी टू एडजेसेंट सरफेस, ठीक है, हिंदी में बात करते हैं, कोई भी दो निकटवर्ती सतह पर अंकित अंकों का योग यदि सात होता है तो वह सामान्य पासा होगा। कोई भी दो निकटवर्ती सतह पर अंकित अंकों का योग यदि सात होता है तो वह सामान्य पासा होगा। ठीक है, अब देखिए थ्री और फोर क्या हो रहा है, सेवन हो रहा है, यानी four plus three is equal to seven, ठीक है? तो ये सामान्य पासा हुआ, लेकिन इनके ठीक विपरीत आप पता नहीं कर सकते, इनके ठीक विपरीत आप पता नहीं कर सकते। कैसे? ये देखिएगा, फोर के ऑपोजिट में क्या क्या नहीं दिख रहा है, वन टू सिक्स, वो सारे पॉसिबिलिटी हो सकती हैं। क्या हो सकता है? वन हो सकता है, फाइव हो सकता है और टू हो सकता है। लाइक सिक्स की भी यही पॉसिबिलिटी रहेगी और थ्री की भी यही पॉसिबिलिटी रहेगी। ठीक है, तो ये हुआ सामान्य पासा। कोई भी दो निकटवर्ती सतह पर अंकित अंकों का योग यदि सात होता है तो फिर क्या होगा, ये सामान्य पासा होगा। इसके बाद बुक्स में बहुत सारे रूल्स लिखे हुए हैं, मुझे आपको रूल्स नहीं समझाना है क्योंकि यूपीएससी में लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो लॉजिक क्या समझाना है मुझे आप आगे देखेंगे। ये मैं रिमूव कर देता हूँ। अब देखिए, ये तो नंबर थे एक से छः तक, तो आप जोड़ करके इसको आप सात सात दिखा रहे थे और सात नहीं दिखा रहे थे। तो क्या होगा, अगर कलर आ जाए तो, अगर साइन आ जाए तो, सिंबल आ जाए तो क्या करेंगे, वहाँ प्रॉब्लम आ जाएगी आपको। अब रूल्स बुक्स में बहुत सारे हैं, अब रूल्स पढ़ेंगे तो फिर लॉजिक समझ में नहीं आएगा, इसलिए एक ऐसा लॉजिक समझो जो पूरे यूपीएससी में कोई भी क्वेश्चन आ जाए इस डाइस से तो वो सॉल्व हो सके, ठीक है, इजी वे में। अब वो रूल क्या है, देखो ये पासा है, इसको हम थ्रो करेंगे, जैसे लूडो को थ्रो करते हैं, फेंकते हैं, यानी कि उसको उड़लते हैं या लुकाते हैं, तो कभी छः ऊपर, कभी पाँच ऊपर, कभी तीन ऊपर, तो कभी दो ऊपर, तो कभी एक ऊपर। यूपीएससी के एग्जाम में डाइस की चार शेप्स आ सकती हैं, मैक्सिमम चार आती हैं। उन चार में से, उन चार में से कोई भी दो डाइस लेंगे, उन चार में से केवल दो डाइस लेंगे, यानी दो शेप्स लेंगे, जिनमें कोई भी एक सरफेस कॉमन होना ज़रूरी है, जिनमें से कोई एक सरफेस कॉमन होना ज़रूरी है। ठीक है, ठीक है। अब चाहे वो कलर का सरफेस हो, चाहे सिंबल का हो, चाहे साइन का हो, चाहे डिजिट का हो, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। अब मुझे आपको एक लॉजिक समझाने के लिए छोटी सी बात कहनी पड़ेगी आपसे। आप सब लोग कार चलाना जानते होंगे या कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे। मैं एक छोटी सी बात पूछ रहा हूँ, मान लीजिए एक गाड़ी है डिज़ायर, ठीक है, फोर व्हीलर गाड़ी है। मैं एक छोटी सी बात कहता हूँ कि उसके आगे वाले व्हील्स यानी पहिए, आगे वाले दोनों पहिए अगर घड़ी की दिशा में मूव करें यानी क्लॉकवाइज मूव करें, और पीछे वाले व्हील्स यानी पीछे वाले दोनों पहिए घड़ी की विपरीत दिशा में मूव करेंगे तो गाड़ी कहाँ जाएगी? तो कुछ लोग कहेंगे गाड़ी आगे जाएगी, कुछ लोग कहेंगे गाड़ी पीछे जाएगी। ऐसा नहीं है, गाड़ी कहीं नहीं जाएगी, गाड़ी कहीं नहीं जाएगी, क्योंकि आगे वाले दोनों पहिए घड़ी की दिशा में मूव करेंगे और ये पीछे वाले पहिए घड़ी की विपरीत दिशा में मूव करेंगे तो गाड़ी कहीं नहीं जाएगी।
अब आगे चलते हैं, इसी बात को बढ़ाते हैं कि गाड़ी के दोनों पहिए अगर आगे वाले घड़ी की दिशा में मूव करें और पीछे वाले भी घड़ी की दिशा में मूव करें तो ये गाड़ी आगे जाएगी, और अगर सारे पहिए घड़ी की विपरीत दिशा में मूव करेंगे तो गाड़ी पीछे जाएगी। यही मेरा एक लॉजिक था जो कि डाइस के सारे क्वेश्चंस को इजी वे में सॉल्व कर सकता है। ठीक है, चलिए देखते हैं ये लॉजिक इस पर कैसे काम करेगा। तो मैं दो डाइस बना रहा हूँ। आपके एग्जाम में मान लीजिए चार डाइस का कोई क्वेश्चन आया, उसमें से मैं दो डाइस चूज करूंगा जिनमें कोई भी एक सरफेस कॉमन होना ज़रूरी है। जैसे मैं दो डाइस बना रहा हूँ आपके लिए, ये मेरे दोनों डाइस बन गए। इनमें हम नंबरिंग करते हैं। अब देखिए यहाँ मेरे लॉजिक में आपको ना तो जनरल डाइस के बारे में कुछ जानना है और ना ही स्टैंडर्ड डाइस के बारे में जानना है। मैं एक ऐसा लॉजिक सेट कर रहा हूँ आपके सामने कि ये एग्जाम के सारे क्वेश्चंस को ईजी वे में सॉल्व करेगा। चलिए, तो अभी आपको ये स्टैंडर्ड और जनरल के बारे में कोई भी चीज़ याद नहीं रखनी है। ये मेरा लॉजिक समझना है आपको। Suppose that two four six one four five. अब देखिएगा, अब ये six two four four one five, मैंने कहा कि दो डाइस लेंगे जिनमें कोई एक सरफेस या एक सतह कॉमन होना चाहिए। जो नंबर कॉमन होता है उसको हम ऊपर लिखते हैं। मेरे लॉजिक में ये कंसेप्ट है कि अगर जो नंबर कॉमन होगा उसको ऊपर लिखेंगे। अब देखिए ये कॉमन हो गया, ये फोर इसमें कॉमन हो गया, ठीक है, और इसमें भी फोर कॉमन हो गया, तो ये आपको दिख रहा होगा। अब चलिए, अब देखिए जब ये कॉमन हो गया तो हम गाड़ी को क्लॉकवाइज मूव करेंगे, तो सबसे पहले सिक्स आएगा और ये टू आएगा। जब ये क्लॉकवाइज मूव करेगा तो इसको भी क्लॉकवाइज मूव करना पड़ेगा, तो जब क्लॉकवाइज मूव करेंगे इसको तो ये वन आएगा और ये फाइव आएगा, यानी कि ये क्लॉकवाइज तो ये भी क्लॉकवाइज, अगर ये एंटी क्लॉकवाइज तो ये भी एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि ये घड़ी की दिशा में तो ये भी घड़ी की दिशा में, और ये विपरीत दिशा में तो ये भी विपरीत दिशा में। अब देखो ये जो कॉमन था वो ऊपर लिख लिया, ये सिक्स और टू आया, सिक्स और टू आया, वन और फाइव आया, ठीक है। जो नहीं दिख रहा है वो हम यहाँ लिख लेंगे, वन टू सिक्स में जो नहीं लिख रहा है, नहीं दिख रहा है वो यहाँ लिख लेंगे। अकॉर्डिंग टू my logic ये इसके विपरीत होता है, ये इसके विपरीत होता है और टू फाइव के विपरीत होता है, विपरीत यानी ऑपोजिट होता है।
तो आपको समझ में आया ये लॉजिक? जो नंबर कॉमन होगा हम उसको सबसे ऊपर लिखेंगे। अब ये कॉमन हो गया तो क्लॉकवाइज मूव करेंगे तो सिक्स आएगा, फिर टू आएगा, इसके बाद वन आएगा और फाइव आएगा। तो ये एक ऐसा लॉजिक है कि डाइस के सारे क्वेश्चंस को इजी वे में सॉल्व कर सकता है। चलिए ये समझ में आ गया होगा आपको। ऐसा ही मैं एक और क्वेश्चन समझा रहा हूँ। दो डाइस बनाएंगे, हमने ये दो, दो डाइस बनाए, इसमें थ्री लिखा, फाइव और फोर, या थ्री टू वन। अब देखिए इसमें क्या कॉमन है, थ्री कॉमन है, तो सबसे पहले थ्री लिख लेंगे हम लोग। ये थ्री कॉमन हो गया। जब थ्री कॉमन हो गया, ये क्लॉकवाइज मूव किया, यानी घड़ी की विपरीत दिशा मूव किया, घड़ी की दिशा क्लॉकवाइज। मैं विपरीत दिशा भी मूव करके दिखाऊंगा आपको, आंसर यही आएगा, आप चिंता ना करें। तो ये क्लॉकवाइज मूव करेंगे यानी घड़ी की विपरीत दिशा में, तो फोर आएगा और ये फाइव आएगा। अब इसको कॉमन ले लिया आपने तो ये टू आएगा और ये वन आएगा, क्योंकि ये, ये भी घड़ी की दिशा मूव करेगा। क्या नहीं दिख रहा है आपको, सिक्स नहीं दिख रहा है, तो ये इसके विपरीत हो जाएगा, फोर के ऑपोजिट टू और फाइव के ऑपोजिट वन, फाइव के ऑपोजिट वन आ जाएगा। तो ये लॉजिक मेरा आपको समझ में आ गया होगा। कुछ लोग बोल रहे होंगे कि अभी तो ये नंबर है तो आप बना रहे हैं, मैंने ये लॉजिक ऐसे ही सेट किया है कि कलर भी होगा तब भी ऐसे ही आएगा। चलिए देखते हैं, मैं कलर के ऊपर एक क्वेश्चन बोलता हूँ जो यूपीएससी में आया हुआ है। देखिए हमने दो डाइस बनाए, दो डाइस बनाए हमने। अब देखिए इसमें मैंने रेड लिखा, ये ग्रीन लिखा, ये ब्लू। नंबरिंग कर लेते हैं। यहाँ पर ब्लू लिखा आपने, ये ऑरेंज लिखा और ये पिंक लिखा। ठीक है, आपको ये पूछा गया क्वेश्चन, क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि ग्रीन के विपरीत क्या होगा, यानी ग्रीन के विपरीत सरफेस यानी सतह पर कौन सा कलर होना चाहिए। तो देखिए मैं आपको समझा चुका हूं कि जो कॉमन होता है उसको सबसे ऊपर लिखते हैं, ये ब्लू लिख लिया आपने, ठीक है। जब ब्लू कॉमन होगा तो ये घड़ी के विपरीत दिशा में मूव करेगा, घड़ी की दिशा में मूव करेगा, यानी कि क्लॉकवाइज मूव करेगा, तो ये ग्रीन आएगा और फिर रेड आएगा। अब यहाँ से ये भी क्लॉकवाइज मूव करेगा तो ये पिंक आएगा और ये ऑरेंज आएगा। अब आपका क्वेश्चन ये होगा कि इसके विपरीत यहाँ क्या लिखेंगे, तो ऑप्शन में जो डिफरेंट कलर होगा वो इसके नीचे आएगा। अब ऑप्शन पहले इसको देख लीजिए, क्वेश्चन था मेरा ग्रीन, तो ग्रीन के अपोजिट क्या आएगा, पिंक आएगा। तो ग्रीन के अपोजिट क्या आएगा, पिंक आएगा। जब ये एग्जाम में क्वेश्चन आया था तो ऑप्शन ये दिए गए थे, ऑप्शन ये दिए गए थे पिंक, ऑरेंज, ब्लू और वॉयलेट। तो यहाँ पर आपके लिए वॉयलेट इसका ऑप्शन होगा जो डिफरेंट कलर था, तो ब्लू का अपोजिट वॉयलेट होगा, जबकि मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे ग्रीन के विपरीत क्या होगा, यानी पिंक होगा। तो आपको समझ में आ गया होगा, ये इतना इजी कंसेप्ट है कि आप आराम से डाइस का कैसा भी क्वेश्चन हो सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलिए, हमने डिजिट पे पढ़ लिया, अब हम साइन पे पढ़ेंगे। कुछ भी साइन एंड सिंबल हो सकते हैं। दो डाइस बनाते हैं हम लोग, तो डाइस बना लिया हमने। अब यहाँ पर देखिए हम लोग लिखते हैं एट द रेट, यहाँ लिखते हैं प्लस और यहाँ लिखते हैं मल्टीप्लाई। यहाँ पर आपने प्लस लिखा, यहाँ पर आपने डॉलर डॉलर लिखा और ये लिखा आपने इज इक्वल टू। तो सबसे पहले आप ये देखेंगे कॉमन क्या है, तो कॉमन सरफेस है हमारा प्लस, जो कि ये है, प्लस आपने लिख लिया ऊपर, ठीक है। जब अगर अब मैं देखो, पहले मैंने सारे क्वेश्चन क्लॉकवाइज मूव किए हैं, अब मैं इसको एंटी क्लॉकवाइज मूव करके दिखाऊंगा आपके लिए। तो देखिए जब ये कॉमन हो गया तो ये एंटी क्लॉकवाइज जाएगा, यानी घड़ी की विपरीत दिशा में, तो सबसे पहले मल्टीप्लाई आएगा, फिर एट द रेट आएगा, ये एंटी क्लॉकवाइज तो ये भी एंटी क्लॉकवाइज, तो ये भी एंटी क्लॉकवाइज, यानी घड़ी की विपरीत दिशा में, तो ये इज इक्वल टू आएगा और डॉलर आएगा। जैसा कि मैं समझा चुका हूँ पहले भी आपको कि यहाँ पर जो डिफरेंट ऑप्शन में होगा वो आएगा। अब वो आपसे कैसा भी क्वेश्चन पूछे पूछे कि एट द रेट के विपरीत क्या आएगा, तो ये क्या आएगा, डॉलर आएगा, और मल्टीप्लाई के विपरीत क्या आएगा, ये आएगा इज इक्वल टू। अगर इसके विपरीत पूछता है तो ऑप्शन में एक बार चेक कर लेंगे, ऑप्शन में आएगा at the rate minus minus और प्लस प्लस नहीं, इसके बाद में मान लीजिए डॉलर और इसके बाद में मान लीजिए आप इज इक्वल टू। तो आप जानते हैं डिफरेंट ऑप्शन में ये है, तो ये माइनस आ जाएगा जो कि इसके विपरीत होगा।
अब आप सारे क्वेश्चंस को इजी वे में कर सकते हैं। ये एक ऐसा कंसेप्ट है जो सारे क्वेश्चंस को इजी वे में सॉल्व कर सकता है, ठीक है। तो ये होते हैं डाइस। देखिए हमको यूपीएससी में जो सी सेट पढ़ते हैं लॉजिक बेस्ड ज़रूरी है, क्योंकि यूपीएससी में लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। तो और भी हैं, और भी प्रैक्टिस कर सकते हैं इसको, ऐसे क्वेश्चंस की। तो ये तो रहा एक क्लोज डाइस था आपके लिए। अब कभी-कभी क्वेश्चन यूपीएससी में ओपन डाइस से पूछता है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। देखिए होता क्या है कि स्टूडेंट बहुत सारी बुक्स को देखता है, ठीक है, बुक्स में अलग-अलग तरीके के फॉर्मूले और रूल्स बहुत कुछ लिखा रहता है, लेकिन मैंने मुझे आपको यहाँ पर एक सिंपल सा कंसेप्ट समझाना है और इतना ईजी होगा कि आप देखेंगे। चलिए तो अभी हम लोग ओपन डाइस के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि ओपन डाइस की बात क्या करता है। देखिए सिक्स सरफेस होती हैं, जैसे कि हम डस्टर को देखेंगे, ये इसका फ्रंट सरफेस है और आप जानते हैं मैंने पहले बताया था कि एक पासे में छह सतह होती हैं, ठीक है, एक सतह की चार निकटवर्ती सतह होती हैं, निकटवर्ती एडजेसेंट, और बची हुई एक विपरीत होती है। तो चलो मैं इसी को डस्टर को लेकर के हम लोग ऐसे करते हैं, ये फ्रंट सरफेस है इसका, ये ओपन डाइस इतना इजी समझा रहा हूँ आपको, आप किसी भी बुक में देखेंगे तो इससे ज़्यादा इजी शायद नहीं मिले, ठीक है। तो देखेंगे ये फ्रंट साइड है, तो मैंने क्या किया, एक इसकी फ्रंट साइड बना ली, ठीक है। अब देखो ये इसका right point according to me, मेरे अनुसार राइट पॉइंट ये है इधर, तो देखो मैं इसको राइट को इस तरीके से ओपन करूंगा तो एक साइड ये ओपन हो गई, इसकी लेफ्ट साइड मैं ये ओपन करूंगा, ठीक है। इसका टॉप, टॉप फ्लोर इसको ऐसे ऊपर करेंगे, इसका बॉटम फ्लोर नीचे ओपन करेंगे, ये पांच सरफेस ओपन हो चुकी हैं, ठीक है। अब कौन सी बची, अब देखो इस डस्टर को देखो, इसके विपरीत यही है ना जो ब्लैक दिख रहा है आपको। इस सरफेस को मान लीजिए मैंने यहां पर ओपन कर दिया, ठीक है। अब कोई भी नंबरिंग कैसी भी आप कर लीजिए, one two three four five and six, ठीक है। तो अब आप देखिए कितना इजी कंसेप्ट है ये। ये तो आप जानते ही हैं, ये एक के यानी वन के विपरीत में क्या आएगा, फोर आएगा, यानी एक के विपरीत चार आएगा और दो के विपरीत पाँच आएगा। अब क्वेश्चन पूछेगा कि थ्री के विपरीत क्या होगा, यानी तीन के अपोजिट फिगर क्या होगा, यस नंबर क्या होगा, तो ये थ्री का सिक्स ही होगा। अब आप इसको क्लोज कर लीजिए, ये थ्री हो गया, इसका top floor, bottom floor, left right और जस्ट बचा हुआ ये वाला।
ठीक है, ये होता है इजी कंसेप्ट में ओपन डाइस। और भी क्वेश्चंस हैं वो भी बताएंगे हम इसमें। चाहे इसको यहाँ भी ओपन करेंगे तब भी सिक्स के विपरीत, थ्री के विपरीत सिक्स ही आएगा, यहाँ भी ओपन करेंगे उस साइड को, उस सरफेस को, तो तब भी थ्री के विपरीत में सिक्स ही आएगा। चलिए आगे चलते हैं। देखिएगा आप जब एग्जाम को देखेंगे, एग्जाम पेपर को, तो देखेंगे कि ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में सेट हुआ है। देखो तो इस पर नंबरिंग कर लीजिए, red, green, blue, orange, pink, ये पिंक और ये वॉयलेट। तो आपसे पूछेगा कि रेड के अपोजिट क्या होना चाहिए, रेड के अपोजिट क्या होना चाहिए, यानी कि लाल के विपरीत क्या होना चाहिए, यानी कि रेड के विपरीत क्या होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए जो निकटवर्ती होगा, जो निकटवर्ती होगा वो विपरीत कभी नहीं हो सकता, ये तो आप जानते ही हैं। जो एडजेसेंट होगा वो ऑपोजिट कभी नहीं हो सकता। तो देखिए ग्रीन के ऑपोजिट तो ये हो गया ऑरेंज, ब्लू के ऑपोजिट पिंक हो गया, और रेड के बचा हुआ ये एक दूसरे के ऑपोजिट ही होगा, तो यानी कि रेड के ऑपोजिट वॉयलेट होगा। तो आप देख सकते हैं कितना इजी कंसेप्ट है ये। कैसा भी फिगर मूव कर दें, जो नियरेस्ट होगा यानी कि एडजेसेंट होगा, निकटवर्ती होगा, वो कभी भी विपरीत नहीं हो सकता। तो ये ओपन डाइस है। तो डाइस के बारे में लोग बहुत सोचते थे कि बहुत टफ है, देखिए कितना इजी कंसेप्ट समझा दिया मैंने डाइस का आपको। ठीक है, तो आप जान सकते हैं, और भी डिफरेंट क्वेश्चंस होंगे उनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। अब देखिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में देखे गए हैं जो मैं बोर्ड पे लिखूंगा, ये भी इजी कंसेप्ट में है, बहुत जल्दी नहीं करनी है क्वेश्चन को सॉल्व करने की, आपको पहले ये समझना है कि ये क्या है और किस तरीके का ऑप्शन दिए हुए हैं। ये क्वेश्चन उसके डिमांड में हो सकता है कि सी सेट में पूछ लिए जाए। वन टू थ्री फोर और ये फाइव, राइट। अब ये क्वेश्चन है और इस पर ये पूछा गया है कि दो के विपरीत में क्या आना चाहिए, यानी कि दो के विपरीत में क्या आना चाहिए।
तो बहुत सारे लोगों का आंसर देखते ही ये होगा कि दो के विपरीत में छः आना चाहिए, क्योंकि दो के विपरीत छः ही नहीं दिख रहा है वन टू सिक्स में, यानी एक से छः में छः नहीं दिख रहा है तो आप बोल देंगे छः आना चाहिए, जबकि छः आंसर नहीं होगा। ठीक है, देखो ये one two three four five ये क्या है, सरफेस खोल दिए यानी ओपन कर दिए। जो एक रिमेनिंग सरफेस था वो ये वाला था, जो पीछे वाला टू के जस्ट ऑपोजिट वाला, इसको क्या किया, विकर्णगत कट किया गया, यानी डायगोनली कट किया गया। इसकी ये एक पार्ट यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ और एक रिमेनिंग यहाँ। ठीक है, तो ऑप्शन दिए जाएंगे इस तरीके से, ये ऑप्शन में होगा, दूसरा सिक्स होगा, कुछ और भी ऑप्शन हो सकते हैं डिफरेंट, जैसे इस तरीके से। तो आपको कौन सा टिक करना है, ये वाला, ना कि सिक्स वाला। तो ये आपके लिए डाइस का कंसेप्ट समझा दिया मैंने आपको कि कितना इजी हो सकता है। देखिए यूपीएससी में क्या है कि फॉर्मूला बेस्ड नहीं पढ़ना है आपको, आपको इजी वे में ऐसा कॉन्सेप्ट पढ़ना है जो सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सके। ठीक है, चलिए, और आप देख रहे हैं सी सेट में ये पासा जो मैंने आज आपको पढ़ाया कितना इजी है। चलिए आगे चलते हैं, इसको रिमूव कर देते हैं। और भी क्वेश्चंस हैं डिफरेंट डिफरेंट, उनको बनाते जाएंगे इस तरीके से और ये ख़त्म हो जाएगा। ठीक, आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। Thank you very much.